गुड इवनिंग हमारे Class-11,12 के प्यारे बच्चों, आज हम लोग चलेंगे जो आपका Syntax का टॉपिक चला, आज हम लोग इसमें देखेंगे रूल्स ऑफ Adjective मींस विशेषण के नियम। और ये प्यारे बच्चों रूल्स ऑफ Adjective की दूसरी क्लास है, मींस पार्ट 2 है। पहली क्लास में हमने आपके रूल्स ऑफ Adjective के 13 नियम बताए हुए थे, आज हम लोग 13 नियम के आगे देखेंगे। और ये दूसरी और अंतिम क्लास है रूल्स ऑफ Adjective की, ये दूसरी और अंतिम क्लास है। इसके साथ साथ प्यारे बच्चे एक ग्रामर की आपकी 46वीं क्लास है। अभी तक आपकी ग्रामर की 45 क्लास ले चुके हुए हैं, जिसमें हमने अभी तक आपका नरेशन कंप्लीट कर चुके हैं, सिंथेसिस कंप्लीट कर चुके हैं, transformation कंप्लीट कर चुके हैं और Syntax की 10 क्लास प्यारे बच्चे अभी तक आपका कंप्लीट हो चुकी है। ये आपकी Syntax की 11वीं क्लास है। तो यदि इसमें से आपका कुछ भी छोटा हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में जाएंगे तो यदि आप Class-12 में होंगे तो आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी होगी, UP Board Class-12 English grammar new syllabus करके आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी होगी। उसमें सारी क्लासें ग्रामर की अब तक जितनी क्लासें चली हुई है सारी क्लासें शेड्यूल वाइज लगी हुई है, तो जहां से भी आपका छूटा है आप वहां से देख करके पूरा कर सकते हैं। इसी तरह से यदि आप Class-11 में होंगे तो 11th की ग्रामर की अपनी अलग से प्लेलिस्ट बनी है, तो आप 11th के ग्रामर की प्लेलिस्ट में चेक करके जहां से भी आपका छूटा है आप वहां से पूरा कर सकते हैं। तो जल्दी से प्यारे बच्चों हम लोग आज की टॉपिक से कनेक्ट होते हैं, रूल्स ऑफ Adjective में आज की टॉपिक से कनेक्ट होते हैं और आज की, आज की क्लास का पहला नियम की तरफ बढ़ते हैं, पहले नियम की तरफ बढ़ते हैं। और पहले नियम की तरफ बढ़ने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और Class-11,12 के हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर और करेंगे। प्यारे बच्चे ये आपकी जिम्मेदारी है। अब देखिए यहाँ पर हमने पहले नियम, अ, नियम लिखे हुए हैं, रूल नंबर फर्स्ट यहाँ पर देखिए हमने लिखे हुए हैं few, a few and the few का प्रयोग। प्यारे बच्चे बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका पहला नियम ही बहुत इंपॉर्टेंट है, few, a few and the few का प्रयोग कब कहां कैसे करेंगे। अब यहाँ पर देखिए हमने लिखे हुए हैं ये सभी Adjective ऑफ नंबर हैं, मीन्स आपका फ्यू हो गया, अ फ्यू हो गया एंड the few हो गया, ये सभी आपके क्या होते हैं Adjective ऑफ नंबर होते हैं और अतः इनका प्रयोग काउंटेबल नाउन के साथ होता है। सबसे बड़ी बात निकल करके आती है, ये Adjective ऑफ नंबर होते हैं और इनका प्रयोग काउंटेबल नाउन के साथ होता है। काउंटेबल नाउन क्या होता है, जिसे आप काउंट कर सकते हैं, जिसकी आप गिनती गिन सकते हैं। अगर कोई काउंटेबल जैसे 2 हो गया, 4 हो गया, 6, 10, 20, 50, जिसको आप काउंट कर सकते हैं that is called countable noun. यही दो में इसके बाद जो है तुरंत लिटिल, अ लिटिल और the little का प्रयोग बताएंगे। तो दोनों में बस इतना ही डिफरेंस है कि ये Adjective ऑफ नंबर है, वो Adjective ऑफ क्वांटिटी होगा और इसका प्रयोग काउंटेबल नाउन के साथ होगा, उसका प्रयोग अनकाउंटेबल नाउन के साथ होगा, बस दोनों में ये डिफरेंस होगा। तो अभी फ्यू और, और फ्यू, अ फ्यू और the few की तरफ बढ़ रहे हैं, तो अभी सिर्फ इतना आपको समझने की जरूरत है, ये सभी आपके क्या होते हैं Adjective ऑफ नंबर होते हैं, इनका प्रयोग काउंटेबल नाउन के साथ होता है। अब जो है बात होती है कि फ्यू, अ फ्यू और the few का प्रयोग कब होता है, इसका अर्थ क्या होता है। तो प्यारे बच्चे पहले हम लोग बात कर लेते हैं फ्यू का प्रयोग क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है। आपको पता है फ्यू हो गया, अ फ्यू हो गया, the few means क्या होता है, कुछ होता है, कुछ का संदर्भ देता है। अब पहला जो है आपका दिया हुआ है फ्यू, फ्यू मीन्स क्या हो जाएगा, फ्यू मीन्स होता है नकारात्मक अर्थ रखता है, अर्थात नहीं के बराबर है।
प्यारे बच्चे बात समझने की कोशिश करना, ये काउंटेबल नाउन के साथ तो प्रयुक्त होगा ही, लेकिन ये नकारात्मक अर्थ देता है। अगर हमने कह दिया he has a few friends in the college, means उसके पास कुछ दोस्त हैं, यहाँ पर फ्यू हमने लिखा हुआ है, अ फ्यू और दी फ्यू नहीं लिखे हुए हैं, तो इसका अर्थ हो जाएगा उसके पास कॉलेज के कोई दोस्त नहीं है। He has a few friends in the college means हो जाएगा उसका कॉलेज का कोई दोस्त नहीं है, मतलब वो अकेले कॉलेजवा में टहलता रहता है, उसका कोनो दोस्त दोस्त नहीं बनाया हुआ है। इसीलिए हमने लिखे हुए हैं अर्थात नहीं के बराबर, नकारात्मक अर्थ रखता है अर्थात नहीं के बराबर। अगर फ्यू सिंगल आ गया है मीन्स अ फ्यू और दी फ्यू नहीं लगा हुआ है, तो आप समझोगे कि वह अर्थ किसके समान दे रहा है, नकारात्मक अर्थ दे रहा है, मीन्स नहीं के बराबर अर्थ प्रदान कर रहा है। तो इसका अर्थ हो गया he has a few friends in the college, उसके कुछ दोस्त हैं, कुछ दोस्त का यहाँ पर मतलब हो जाएगा उसके कोई दोस्त नहीं है, कॉलेज के उसके कोई दोस्त नहीं है। अब प्यारे बच्चे दूसरा, दूसरा सबसे बड़ी बात ध्यान से समझना, अ फ्यू का अर्थ होता है कुछ लेकिन काम चलाऊ नहीं। अब बात आती है दूसरा अ फ्यू, और अ फ्यू का अर्थ होता है कुछ तो होता है, इसका अर्थ कुछ तो होता है लेकिन काम चलाऊ नहीं है, मीन्स जितना कुछ है वह काम चलाऊ नहीं है। जैसे she wants a few books, वह कुछ पुस्तकें चाहती है लेकिन जितनी कुछ पुस्तकें चाहती है उसे जो मिली हुई है वो काम चलाऊ पुस्तक नहीं है। जैसे जो है मान लो दो पुस्तक में, दो पुस्तक में जो है आप काम चला सकते हो, लेकिन उसे दो पुस्तक भी नहीं मिली हुई है। वैसे आपके सब्जेक्ट जो है पांच छह सब्जेक्ट होते हैं, तो अच्छा पांच छह सब्जेक्ट, पांच सब्जेक्ट आपके होते हैं, तो मान लो जो है हम कह सकते हैं, कह रहे हैं कि आप कुछ सब्जेक्ट, कुछ बुक में आप काम चला सकते हो। जैसे दो बुक ले लिए, दो बुक में आप काम चला काम चला सकते हो, तो काम चलाने के लिए दो बुक है लेकिन उसके पास दो बुक भी नहीं है, तो इसलिए ए बुक, ए फ्यू का प्रयोग किया गया है। मीन्स अगर काम न चल सके, काम न चल सके उसका संदर्भ हो तो आप किसका प्रयोग करेंगे, अ फ्यू का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ क्या हो गया, अ फ्यू का अर्थ हो गया कुछ लेकिन काम चलाऊं नहीं। तो she wants a few book means हो जाएगा कि वह कुछ बुक चाहती है लेकिन उसमें काम उसका चल नहीं सकता है, ए अ फ्यू का अर्थ हो गया। अब चलते हैं आगे, देखते हैं आगे क्या है। और बुक्स है, आपको पता है काउंटेबल नाउन है, बुक्स मतलब दो चार बुक, छह बुक, दस बुक यही होंगी ना, तो काउंटेबल नाउन है बुक्स। और ऊपर देखो फ्रेंड्स लिखा गया था, फ्रेंड्स भी आपका काउंटेबल नाउन है, इसलिए हमने बोला था एक काउंटेबल नाउन के साथ प्रयुक्त होते हैं। अब चलते हैं अगले, अगले पे चलते हैं। अगला आपका आता है दी फ्यू का प्रयोग। अब ध्यान से यहां समझने की आपकी जरूरत है, दी फ्यू का प्रयोग कब और कैसे करेंगे। यहां पर देखिए दी फ्यू का प्रयोग। अब दी फ्यू मीन्स होता है, दी फ्यू का अर्थ बहुत कुछ नहीं, थोड़े किंतु सभी, जो कुछ थोड़ा होता है वो सब कुछ होता है। दी फ्यू मीन्स काम चल सकता है, जो लास्ट में वर्डिंग हमने लिखा हुआ है काम चल सकता है। दी फ्यू में क्या हो सकता है, काम चल सकता है। जैसे अगर हमें दो पुस्तक की आवश्यकता थी, मीन्स जरूरत अगर दो पुस्तक की थी, तो दो पुस्तक मेरे पास है, उतना है कि काम चल सकता है। काम चल सकता हो तो हम किसका प्रयोग करेंगे, दी, दी फ्यू का प्रयोग करते हैं। जैसे हम कह दिए the few words that he spoke were sincere, means जो कुछ भी वह शब्द, वह शब्द बोला हुआ था, मतलब जो है इतना शब्द बोला था कि इसमें काम चल सकता था।
तो जो कुछ भी शब्द उसने बोला था वह कैसे थे, सिंसियर थे, मीन्स समझदारी से भरे हुए शब्द थे। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर दी फ्यू का अर्थ क्या हो गया, मीन्स इतना कि काम उसमें चल सकता है। तो तीनों का कॉन्सेप्ट आप ध्यान से समझना। और यहाँ पर देखिए वर्ड्स शब्दों की बात किया गया है और शब्दों को आप काउंट कर सकते हैं कितने शब्द होते हैं, तो इसलिए इसे कहते हैं काउंटेबल नाउन के पहले ये प्रयुक्त होता है और काउंटेबल नाउन के प्रयोग, पहले प्रयुक्त है तो जाहिर सी बात है ये एडजेक्टिव ऑफ आपका नंबर है। तो ये आपका जो है दी फ्यू का प्रयोग हो गया। तो सिंपल सा जो है दी फ्यू का प्रयोग, तीनों का प्रयोग एक बार फिर से समझना। पहला आपका फ्यू क्या दिखाएगा, नकारात्मक अर्थ दिखाएगा, मींस निगेटिव सेंस दिखाता है। अ फ्यू जो है इतना होता है कि काम चलाऊ नहीं होता है, और दी फ्यू मींस होता है इतना कि काम चल सकता है। और तीनों का अर्थ कुछ ही होता है, ऐसा नहीं कि जो है कि बहुत कुछ हो जाए, तीनों का अर्थ कुछ ही होता है, क्योंकि फ्यू मीन्स आप यही जानते हो कुछ ही अर्थ देता है ना, तो तीनों का अर्थ कुछ होता है, लेकिन पहले का निगेटिव सेंस दे देता है, मीन्स नकारात्मक अर्थ दे देता है, और दूसरा वाला अ फ्यू क्या देता है, कुछ पॉजिटिव सेंस रहता है, लेकिन इतना भी कम है कि उसमें काम नहीं चल सकता है। जैसे सपोज that जो है पार्लियामेंट हो गया, पार्लियामेंट में मीन्स संसद भवन में जो है संसद भवन को चलाने के लिए चलाने के लिए 55 सदस्य की आवश्यकता होती है। 550 जो सांसद जो है चुने जाते हैं संसद में, तो 550 में जो है 55 सदस्य रहेंगे तभी संसद की कार्रवाई शुरू होती है। तो प्यारे बच्चे अगर उसमें जो है एक भी सदस्य नहीं आए, पार्लियामेंट चल रहा है एक भी सदस्य नहीं आए, तो हम कहेंगे फ्यू जो है बोलेंगे, फ्यू तब प्रयोग करेंगे। लेकिन अगर जो है उसमें 30 40 40 तो सदस्य आ गए हैं, क्योंकि सदस्य चलाने सदन चलाने के लिए 55 की आवश्यकता होती है, तो अगर 40 सदस्य आ गए हैं तो हम कहेंगे अ फ्यू है। अ फ्यू मतलब कुछ है लेकिन उसमें काम नहीं चल सकता है, सदन उसमें नहीं चल सकता है। अगर हमने कहा दी फ्यू है, दी फ्यू मीन्स 55 जितना आवश्यकता होती है काम चलाने के लिए, सदन चलाने के लिए 55 सदस्य जितनी की आवश्यकता होती है, मीन्स 55 सदस्य आए हुए हैं, तो तीनों का कॉन्सेप्ट हो गया, तब हम कहेंगे दी फ्यू है। तो सिंपल से कॉन्सेप्ट आपके हो गए। अगर जो है नकारात्मक अर्थ दिखाने हैं तो फ्यू का प्रयोग करोगे। अ फ्यू मीन्स पॉजिटिव, लेकिन जो है ज्यादा कुछ नहीं, उसमें काम नहीं चल सकता है। और दी फ्यू मीन्स होता है, दी फ्यू मीन्स होता है आपका उसमें काम जितना कुछ भी है उसमें आपका काम चल सकता है। ये प्यारे बच्चे फ्यू का कॉन्सेप्ट हो गया। और सेम कॉन्सेप्ट इसी, इसी की, इसी की तरह सेम कॉन्सेप्ट आपका लिटिल का है। अब हम लोग चलते हैं लिटिल की तरफ बढ़ते हैं। सेम कॉन्सेप्ट इसी की तरह है आपका, उसमें जल्दी जो है उसे कंप्लीट करेंगे, क्योंकि इसे इसलिए टाइम जो है टाइम लगाए हुए हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। आप लिटिल वाले कॉन्सेप्ट को आप बेहतरीन ढंग से जल्दी से समझ जाओगे। यहां पर देखने पे हमने रूल नंबर 2 लिखे हुए हैं, little, a little and the little का प्रयोग। अब एकदम ध्यान से इसे समझने की कोशिश करना, ये सभी एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी हैं, मींस ये मात्रा बताएंगे, परिणाम बता, परिमाण बताएंगे, ये हमने आपको पहले ही बता दिया था। अतः इनका प्रयोग अनकाउंटेबल नाउन के साथ होता है, मींस जो है लिटिल, अ लिटिल और द लिटिल का प्रयोग अनकाउंटेबल नाउन के साथ होगा।
अब सेम कॉन्सेप्ट वही है जो हमने जो है फ्यू, अ फ्यू और दी फ्यू बताए हुए थे, सेम कॉन्सेप्ट यही है, वही है, बस इसमें डिफरेंस कहाँ आ जाता है? डिफरेंस इतना आता है कि यह अनकाउंटेबल नाउन के पहले प्रयोग हो, प्रयुक्त होगा। जैसे अब देखिए लिटिल के प्रयोग में हमने क्या लिखे हुए हैं, लिटिल का अर्थ नहीं के बराबर होता है। अब लिटिल का अर्थ क्या हो गया, नहीं के बराबर हो गया। तो अब यहाँ पर जैसे लिखे हुए हैं there is little water in the pitcher, means pitcher में कुछ भी पानी नहीं है। तो लिटिल में से एकदम पनिया है ही नहीं है, मतलब एकाक बूंद होगा, एकाक बूंद में तो मतलब कुछ ही नहीं मान जाएगा ना, एकाक दुई बूंद अगर पानी है तो वही माना जाएगा कि नहीं है वहां पर कुछ नहीं पानी है ना, तो क्या हो जाएगा, निगेटिव अर्थ देगा, वही जो हमने वहां पर आपको बताए थे। और वाटर क्या हो गया, वाटर आपका अनकाउंटेबल नाउन हो गया। अनकाउंटेबल नाउन के साथ हमने क्या लगाए हुए हैं, लिटिल का प्रयोग किए हुए हैं। बस इतना से समझने की जरूरत है, अनकाउंटेबल नाउन के साथ लिटिल, अ लिटिल और दी लिटिल का कॉन्सेप्ट यूज करते हैं, और काउंटेबल नाउन के साथ जो है फ्यू, अ फ्यू और दी फ्यू का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर क्या हो गया, पहले का लिटिल का अर्थ हो गया निगेटिव, और यहाँ पर मीन्स फीचर में कोई पानी नहीं है, ये पहला हो गया। अब दूसरा हम लोग देखते हैं, दूसरा देखते हैं, दूसरा आपका क्या हो जाएगा, अ लिटिल हो जाएगा। अब जैसे हमने कहे हुए हैं, दूसरा देखिए अ लिटिल का अर्थ हमने लिखे हुए हैं, अ लिटिल का अर्थ कुछ लेकिन काम चलाऊ नहीं। अ लिटिल का अर्थ क्या हो जाएगा, कुछ तो है लेकिन उसमें काम नहीं चल सकता है। जैसे हमने कहा a little knowledge is dangerous, means जो है बहुत थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत जिसके पास ज्ञान होता है वो बड़ा खतरनाक ज्ञान होता है। अगर आपके पास कुछ भी ज्ञान है तो आप काम चला सकते हैं, मीन्स सामंजस्य बैठा सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास थोड़ा एकदम ज्ञान है, पर्याप्त ज्ञान नहीं है, तो आप काम नहीं चला सकते। अब ऐसी बात कहोगे ना, आधी अधूरी बात कहोगे, अपनी बात पे जिदिया जाओगे और जो है आपकी बतिया गलत होगी, क्योंकि आपके पास आधा अधूरा नॉलेज है, आप जिदिया जिदियाते ज्यादा हो लेकिन ज्ञानवा ज्यादा आपके पास नहीं है। तो इसलिए तब आप कहेंगे, तब वहां पर आप कहेंगे a little knowledge is dangerous, means जो है थोड़ा थोड़ा बहुत ज्ञान जो है क्या होता है, खतरनाक होता है। तो ये प्यारे बच्चे आपका क्या हो जाएगा, अ लिटिल मीन्स नॉलेज की बात किया गया है, मीन्स इतना ज्ञान पर्याप्त जो कि नहीं है। तो अगर इस तरह से आपका प्रयोग किया जाए तो आप वहां पर किसका प्रयोग करेंगे, अ लिटिल का प्रयोग करेंगे। तो लिटिल बता दिए, अ लिटिल बता दिए। अब हम लोग चलते हैं दी लिटिल की तरफ बढ़ते हैं। अब यहाँ पर देखिए हमने दी लिटिल का प्रयोग किए लिखे हुए हैं। अब दी लिटिल का अर्थ ज्यादा नहीं लेकिन सब, वही बात हमने लिखे हुए हैं, ज्यादा नहीं लेकिन सब, जितना है सब कुछ हो जाएगा। अब लिटिल का अर्थ तो कुछ तो होता ही है, लेकिन जितना है सब कुछ मीन्स इसमें काम आपका चल सकता है। अब यहाँ पर जैसे हमने एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, do not spoil the little milk you have, means जितना कुछ आपके पास दूध है उसे स्पॉइल मत करिए, मीन्स उसे खराब मत करिए, मतलब इतना दूध है कि उसमें थोड़ा बहुत काम चल सकता है। तो इसलिए क्या हो जाएगा, दी लिटिल का प्रयोग किया, कर दिया गया। तो क्या हो गया, do not spoil the little milk you have. तो तीनों के कॉन्सेप्ट बस सेम वही हो गया, जो है फ्यू वाले कॉन्सेप्ट हो जाते हैं, बस डिफरेंस क्या हो गया, ये जो है जैसे लिटिल या मिल्क भी है, मिल्क क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है, तो अनकाउंटेबल नाउन के पहले लिटिल का प्रयोग करेंगे और जो है काउंटेबल नाउन के पहले जो है फ्यू का प्रयोग करेंगे, बस दोनों में डिफरेंस यही होता है। तो प्यारे बच्चे उम्मीद करते हैं लिटिल और फ्यू का आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा, कहीं कोनो दिक्कत समस्या परेशानी नहीं हुई होगी। तो प्यारे बच्चे अब हम लोग बढ़ते हैं रूल नंबर थ्री की तरफ बढ़ते हैं। रूल नंबर थ्री की तरफ बढ़ने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और प्यारे बच्चे ये आपकी जिम्मेदारी है Class-11,12 के हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर करना है आपको, ये आपकी जिम्मेदारी है। तो जल्दी से हम लोग बढ़ते हैं रूल नंबर थ्री की तरफ बढ़ते हैं, तीसरे नियम की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए हमने रूल नंबर थ्री लिखे हुए हैं, तीसरा नियम लिखे हुए हैं, एकदम ध्यान से समझेंगे तभी चीजें अच्छे से समझ में आ जाएंगी, आ, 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 आएंगी, ठीक है। लेस और फीवर का ध्यानपूर्वक प्रयोग करना चाहिए। लेस लिटिल का कंपैरेटिव डिग्री होता है जो परिमाण बताता है, पर, परिमाण बताता है मीन्स आपका क्वांटिटी बताता है, जबकि फीवर संख्या नंबर प्रदर्शित करता है। प्यारे बच्चे अब इसमें समझने की कोशिश करना, लेस जो होता है कंपैरेटिव डिग्री होता है किसका, एक इसका लिटिल का कंपैरेटिव डिग्री होता है, लेस आपका लिटिल का कंपैरेटिव डिग्री होता है, और फीवर किसका कंपैरेटिव डिग्री होता है, फ्यू का, फ्यू का कंपैरेटिव डिग्री फीवर होता है, और लेस का कंपैरेटिव डिग्री क्या होता है, लिटिल का जो है कंपैरेटिव डिग्री लेस होता है। तो ये आपका जो है क्या हो जाएगा, लिटिल और फ्यू का जो है कंपैरेटिव डिग्री, लिटिल का जो है कंपैरेटिव डिग्री लेस हो जाएगा, और जो है आ, किसका फ्यू का कंपैरेटिव डिग्री क्या हो जाएगा, फीवर हो जाएगा। सेम कॉन्सेप्ट वही अप्लाई करेंगे, लिटिल जो है एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी के साथ लगेगा, मींस जो मात्रा दिखाएगा उसकी तरफ लगेगा, और जो आपका फीवर होगा वह फीवर किसके साथ लगेगा, एडजेक्टिव ऑफ नंबर के साथ लगेगा। जाहिर सी बात जो हमने पीछे बताया आपको वही कॉन्सेप्ट यहाँ पर लिखे हुए हैं। तो बस इतना है, लिटिल का जो है कंपैरेटिव डिग्री लेस होगा और लिटिल का प्रयोग जो है एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी के साथ करते हैं, तो यहाँ पर भी एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी के साथ करेंगे, मींस परिमाण दिखाने वाले एडजेक्टिव के साथ। और फ्यू, फ्यू जो है एडजेक्टिव ऑफ नंबर था, तो फीवर जो है उसका एडजेक्टिव ऑफ नंबर का जो है कंपैरेटिव डिग्री हो जाएगा, तो जाहिर सी बात है उसका एडजेक्टिव ऑफ नंबर के साथ फ्यू का प्रयोग, फीवर का प्रयोग करेंगे। बस इसमें कोई आपका जो है पहाड़ चीज नहीं है, तो ये सिंपल बेसिक चीज थी। तो आप जैसे एग्जाम्पल में देखना, एग्जाम्पल में बेहतरीन ढंग से समझाए हुए हैं। आप इनकरेक्ट में देखिए लिखे हुए हैं, जैसा पहला इनकरेक्ट लिखे हुए हैं, पहले में एकदम ध्यान से समझिए। इनकरेक्ट में लिखे हुए हैं no less than forty people attended attended the marriage party, no less than forty people. प्यारे बच्चे बालक बात समझने की कोशिश करना, forty people, forty people, people क्या है, एडजेक्टिव ऑफ नंबर है ना, काउंटेबल नाउन है ना, एडजेक्टिव ऑफ नंबर है, तो बताओ लेस का प्रयोग कैसे कर सकते हैं। लेस तो आपका कब लगता है, जब लिटिल का संदर्भ हो तो लिटिल का कंपैरेटिव डिग्री लेस होता है, तो मींस परिमाण बताने के लिए लेस का प्रयोग करेंगे, क्वांटिटी बताने के लिए लेस का प्रयोग करेंगे। लेकिन यहाँ पर फोर्टी पीपल मींस मात्रा, यहाँ पर जो है नंबर बताने के लिए प्रयोग कर दिया गया है, तो भैया गलत प्रयोग किया गया है ना। अगर जो है दूसरे के ब्याह हो रहा है तो दूसरा दुल्हन बैठा देंगे तो बताओ गड़बड़ हो जाएगा ना। तो यहाँ पर हम लेस वाली दुल्हन नहीं बैठा सकते हैं ना, यहाँ पर क्या बैठाएंगे, फीवर वाली दुल्हन बैठाएंगे ना, तो क्या हो जाएगा, no fewer than forty people attended the marriage party हो जाएगा। तो प्यारे बच्चे लेस नहीं होगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, फीवर हो जाएगा। फीवर मीन्स आपका फ्यू का कंपैरेटिव डिग्री हमने प्रयोग कर दिए हुए हैं। अब जैसे हमने दूसरे एग्जांपल में लिखे हुए हैं, there is a fewer fewer water in the glass than that, there is a fewer water, fewer water means कुछ पानी। अब fewer water in that, in this glass than that means उस ग्लास की तुलना में इसमें कुछ कम पानी है। तो इसमें बात समझने की कोशिश करना, फीवर वाटर, अब वाटर क्या है आपका, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी दिखा रहा है, मींस परिमाण दिखाने वाला एडजेक्टिव है। वाटर आपका क्या है, परिमाण दिखाने वाला ना, अनकाउंटेबल नाउन है ना, अनकाउंटेबल नाउन के साथ लेस का प्रयोग करेंगे ना, लिटिल लिखा क्योंकि लिटिल जो है, लिटिल का जो है कंपैरेटिव डिग्री लेस होता है, तो हम लेस का प्रयोग करेंगे ना, तो यहाँ पर हम कैसे जो है फीवर का प्रयोग कर दिए हैं, बहुत गलत काम किए हुए हैं ना, दूसरे दूसरे की मेहरारू दूसरी जगह नहीं बैठा सकते हैं ना, तो आपका यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका लेस हो जाएगा, तो सिंपल सा बात हो जाएगा there is less water in this in this glass than that हो जाएगा। तो there is less water का हमने प्रयोग किए क्योंकि वाटर आपका क्या था, अनकाउंटेबल नाउन था। तो प्यारे बच्चे उम्मीद करते हैं ये नियम आपको बेहतरीन ढंग से समझ में आ गया होगा, कोई इसमें टफ नियम नहीं था, बस लिटिल का कंपैरेटिव लेस होता है और जो है फ्यू फ्यू का कंपैरेटिव फीवर होता है, बस दोनों का प्रयोग एक का एडजेक्टिव ऑफ नंबर के साथ करेंगे और एक का जो है एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी के साथ, means countable noun uncountable noun के साथ करेंगे। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा, कहीं कोई दिक्कत समस्या परेशानी नहीं हुई होगी। तो अब हम लोग बढ़ते हैं रूल नंबर फोर की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं आपका चौथा नियम क्या है। अब यहाँ पर देखिए रूल नंबर हमने फोर लिखे हुए हैं, चौथे नियम को हमने लिखे हुए हैं। चौथा चौथा नियम एकदम ध्यान से समझिएगा। लेट का कंपैरेटिव लेटर होता है और इसका सुपरलेटिव क्या होता है, लेटेस्ट होता है। लेट लेटर लेटेस्ट मींस इस समय के अर्थ में प्रयोग किए जाएंगे। लेट लेटर लेटेस्ट समय के अर्थ में प्रयोग किए जाएंगे। लेट का कंपैरेटिव लेटर होगा और इसका सुपरलेटिव लेटेस्ट होता है, ये समय के संदर्भ में प्रयोग किए जाते हैं। और लेटर फार्मर, लेटर और फार्मर दोनों विपरीत हैं। लेटर मीन्स होता है बाद वाला और फार्मर मीन्स होता है पहले वाला। आपको याद होगा जब आप क्लास नाइन्थ में थे तो माउंटेन एंड स्क्वायरल वाला जो चैप्टर था, मीन्स जो आपकी पोएम थी, उसमें जो है फार्मर और लेटर का प्रयोग किया गया था। The latter said to farmer means दूसरे वाले ने पहले वाले से कहा। तो प्यारे बच्चे वहां पर लेटर शब्द और फार्मर शब्द का प्रयोग किया गया था। तो यहां पर क्या हो जाएगा, लेटर मीन्स होता है बाद वाला और फार्मर मीन्स क्या होता है, पहले वाला। दोनों क्या है, विलोम शब्द हैं। लेटर का विलोम शब्द क्या हो जाएगा, फार्मर हो जाएगा। और ये स्थिति या क्रम के संबंध में होते हैं, जैसे हमने बताया कि पहले वाले ने दूसरे से कहा, क्रम दिखा रहा था ना, तो एक क्रम या स्थिति के संबंध में प्रयोग किए जाते हैं। आप देखिए लास्ट, लास्ट मीन्स अंतिम वाला और फर्स्ट मीन्स पहले वाला, ये भी स्थिति या क्रम के संबंध में प्रयोग किए जाएंगे। और लास्ट का जो है विपरीत क्या होता है, फर्स्ट होता है। आगे जो है लेटेस्ट, अर्लीएस्ट, लेटेस्ट जो है आपका होता है एकदम नवीनतम, अर्लीएस्ट मीन्स एकदम पुराना, दोनों विपरीत शब्द हैं, विलोम शब्द हैं। लेटेस्ट का विपरीत कौन सा हो जाएगा, अर्लीएस्ट हो जाएगा। और इस समय के संदर्भ में प्रयोग किए जाते हैं। तो प्यारे बच्चे ये आपका रूल नंबर फोर हो गया। लेट लेटर लेटेस्ट आपका समय के अर्थ में प्रयोग किए जाएंगे, पॉजिटिव कंपैरेटिव सुपरलेटिव डिग्री हो गया। लेटर मीन्स बाद वाला, फॉर्मर मीन्स पहले वाला, ये आपका जो है स्थिति या क्रम के संदर्भ में प्रयोग किए जाएंगे। लास्ट और फर्स्ट हो गया, लास्ट मीन्स अंतिम, फर्स्ट मीन्स प्रथम, ये विलोम शब्द हो गया। लेटेस्ट और अर्लीएस्ट, लेटेस्ट का प्रयोग आपका नवीनतम होता है, नवीनतम मीन्स समय के संदर्भ में इसका प्रयोग किया जाएगा, अर्लीएस्ट भी समय के संदर्भ में प्रयोग किया जाएगा। ये आपका जो है चौथा नियम का कुछ कॉन्सेप्ट बता दिए हुए हैं। अब इसके बेस पे कुछ एग्जाम्पल देखते हैं, आपको एग्जाम्पल के माध्यम से समझाने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ पर देखिए हमने चार एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, चारों एग्जाम्पल एकदम ध्यान से समझिएगा। This boy entered, entered the class later than Ramu. अब लेटर मीन्स बाद में, L A T E R, later than Ramu. अब लेटर यहां पर बाद में, लेकिन कंपैरेटिव डिग्री में प्रयोग किया गया, कंपैरेटिव डिग्री में प्रयोग किया गया ना। Later than Ramu means Ramu के तुलना में वह लड़का जो है बाद में घुसा ना, तो लेट नहीं लेटर मीन्स समय के संदर्भ में प्रयोग किया गया और आपका कंपैरेटिव डिग्री में प्रयोग किया गया है। हमने यही आपको ऊपर बताया था, लेट, लेटर और लेटेस्ट, ये आपका जो है पॉजिटिव, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री होता है। और दूसरा example, what is the latest news. Latest means नवीनतम, सबसे जो है अंतिम वाली न्यूज कौन सी है, तो ये आपका समय के संदर्भ में आपका जो है लेटेस्ट सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग हो गया। आगे देखते हैं, ऑफ द थ्री ड्रिंक्स, तीसरा एग्जांपल देखिए, of the three drinks milk, soda and tea, I like the last best. मैं अंतिम वाले को अत्यधिक पसंद करता हूं। तो भैया अंतिम वाले को अत्यधिक पसंद करता हूं मतलब हमको चाय पसंद है, मिल्क और सोडा पसंद नहीं है। तो हमने यहाँ पर किसका प्रयोग किए हुए हैं, लास्ट शब्द का प्रयोग किए हुए हैं। तो लास्ट मीन्स अंतिम वाला दिखाया ना, तो अंतिम मीन्स आपका टी है, हमको टी मीन्स चाहिए बहुत ही पसंद है। तो उम्मीद करते हैं तीसरा एग्जाम्पल वो बढ़िया से समझ में आ गया होगा। अब चौथा एग्जाम्पल में समझना, और इसको आपको लिखने नहीं है, आप किताब किसी भी किताब से पढ़ रहे होंगे, आपके सारे नियम वहां पर मिल जाएंगे, बस आपको इन सारे नियमों को समझने हैं। आगे चलते हैं चौथे पे, the later chapters of this book are not very interesting. Means later means होता है बाद वाला। अब यहां पर L A double T E R का प्रयोग किया गया है, लेटर मीन्स क्या हो जाएगा, बाद वाला। The later chapters of this book, इस किताबिया के बाद वाले chapters are not very interesting, बहुत ही रुचिकर नहीं है। तो बाद वाले चैप्टर की बात किया गया ना, तो बाद वाले चैप्टर के लिए किसका प्रयोग करोगे, L A double T E R का प्रयोग करोगे। तो ए प्यारे बच्चे आपके कुछ नियम थे, कुछ आपके जो है रूल नंबर फोर के कुछ बेहतरीन से नियम थे कि किसका प्रयोग कब करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको एक कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो हम लोग बढ़ते हैं रूल नंबर फाइव की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं आपका पांचवा नियम क्या है। अब यहाँ समझते हैं हम लोग, हम लोग रूल नंबर फाइव पे चलते हैं, पांचवें नियम पे चलते हैं। पांचवा नियम एकदम ध्यान से समझिए। फार्दर का प्रयोग दूरी दिखाने के संदर्भ में, फर्दर का प्रयोग और आगे के लिए होता है। अब फार्दर होता है, फार्दर का प्रयोग दूरी दिखाने के लिए करते हैं, F A R T H E R है। और फर्दर एक होता है F U R T H E R होता है। फर्दर मीन्स होता है और आगे, ठीक है। जैसे हमने अगर कहा मुंबई इज फार्दर देन, ये फार का जो है, फार का क्या होता है, कंपैरेटिव डिग्री होता है। Farther, farther from Mathura than Jhansi, तो मुंबई क्या है, फार्दर है मीन्स दूर है, फ्रॉम मथुरा, मथुरा से देन झांसी मीन्स झांसी की तुलना में, झांसी की तुलना में मुंबई क्या है, मथुरा से दूर है। तो यहाँ पर फार्दर दूरी के संदर्भ में दिखाया गया ना, तो दूरी के संदर्भ में आप फार्दर का प्रयोग करेंगे। लेकिन अगर फर्दर आ गया है तो फर्दर का प्रयोग तब करेंगे और आगे के संदर्भ में। जैसे he does not need any further help, उसे और मदद की या फिर हेल्प मीन सहायता की आवश्यकता नहीं है, तो वही है he does not need any further help. अब उसके और अधिक है, फर्दर क्या हो गया, और आगे या फिर और अधिक उसे मदद की आवश्यकता नहीं है। तो प्यारे बच्चे यहाँ पर फर्दर का प्रयोग क्यों किया गया, और आगे के संदर्भ में फर्दर का प्रयोग किया जाता है, और फार्दर का प्रयोग दूरी दिखाने के संदर्भ में प्रयोग किया जाता है। ये आपका कॉन्सेप्ट हो गया, फार्दर और फर्दर का कॉन्सेप्ट हो गया। आगे चलते हैं, एक और होता है इसी में नियरेस्ट और नियरेस्ट और जो है नेक्स्ट का। नियरेस्ट दूरी दिखाने के संदर्भ में प्रयोग किया जाता है, नियरेस्ट सुपरलेटिव डिग्री है, दू-, दूरी दिखाने के संदर्भ में प्रयोग किया जाएगा। और नेक्स्ट जो होता है स्थिति या पोजीशन के संदर्भ में होता है, मीन्स किस स्थिति पे है, किस पोजीशन पे है, वो आपका स्थिति और पोजीशन के संदर्भ में आप नेक्स्ट का प्रयोग करते हैं। एग्जाम्पल के माध्यम से बेहतरीन ढंग से समझेंगे। जैसे हमने कहा the nearest bank is five miles from here, means जो नजदीकतम बैंक है यहाँ से वह कितनी मील की दूरी पर है, पांच मील की दूरी पर है। तो यहाँ पर नियरेस्ट हमने शब्द प्रयोग किए, तो दूरी के संदर्भ में नियरेस्ट शब्द का प्रयोग किए ना, तो नियरेस्ट शब्द का प्रयोग दूरी के संदर्भ में। और अगर हमने इसका प्रयोग किए, दूसरा एग्जांपल देखिए, my house is next to Mahalakshmi temple, Mahalakshmi temple के आगे मेरा घर है। अब स्थिति पोजीशन बता रहे हैं ना कि हमारे घर की पोजीशन का है, महालक्ष्मी मंदिरवा के अगवा हमारा घर है, अगर कोनो बता रहे हैं तो भैया हम वहां पर किसका प्रयोग करेंगे, नेक्स्ट का प्रयोग करेंगे, नियर का प्रयोग नहीं करेंगे। तो आपका क्या हो जाएगा, my house is next to Mahalakshmi temple. तो नेक्स्ट ने यहाँ पर क्या दिखाया, स्थिति या पोजीशन दिखाया, स्थिति या पोजीशन का जो है दिखाने के लिए हम नेक्स्ट का प्रयोग करते हैं। तो प्यारे बच्चे ये नियरेस्ट और नेक्स्ट का कॉन्सेप्ट हो गया। तो उम्मीद करते हैं पांचवा नियम आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम लोग चलते हैं छठे नियम की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं आपका छठा नियम क्या है। यहाँ पर देखिए हमने छठे नियम को लिखे हुए हैं। छठा नियम एकदम ध्यान से समझिए, एल्डर, एल्डेस्ट, ओल्डर और ओल्डेस्ट का प्रयोग। मींस एल्डर, एल्डेस्ट का प्रयोग कब करते हैं, ओल्डर और ओल्डेस्ट का प्रयोग कब करते हैं। तो पहले समझने की कोशिश करना, एल्डर और एल्डेस्ट का प्रयोग कर करेंगे।
एल्डर एल्डेस्ट का प्रयोग एक ही परिवार के लोगों के लिए होता है। मींस एल्डर मींस होता है बड़ा, बड़ा में होता है, मींस जो बड़े होते हैं उन्हें एल्डर और एल्डर कहते हैं। एल्डर का जो है सुपरलेटिव एल्डेस्ट होता है, तो आप ध्यान देना। और एक ही परिवार के लोगों के लिए अर्थात भाई बहन के लिए प्रयोग कर सकते हैं, पुत्र पुत्री के लिए प्रयोग कर सकते हैं, इन सब के लिए एल्डर और एल्डेस्ट का प्रयोग करते हैं। अब यहाँ पर देखना, एल्डर के पश्चात then का प्रयोग नहीं होता है। यदि एल्डर का प्रयोग ऑफ के कंस्ट्रक्शन में हो तो इसके पूर्व दी का प्रयोग होता है। अब बात समझने की कोशिश करना, एल्डर के पश्चात then का प्रयोग नहीं होता है। हमने बताया एल्डर आपका कंपैरेटिव डिग्री का है, तो कंपैरेटिव डिग्री में आपका then का प्रयोग करते हैं, लेकिन एल्डर के साथ आप then का प्रयोग नहीं करेंगे। और हाँ, अगर एल्डर के साथ ऑफ का कंस्ट्रक्शन है तो आप उसके पहले दी का प्रयोग करते हैं। अब एग्जाम्पल के माध्यम से बेहतरीन ढंग से समझेंगे। और यहाँ पर हमने बताया एक ही परिवार के सदस्यों के लिए एल्डर और एल्डेस्ट का प्रयोग करते हैं। अगर हमने कहा my elder brother is a doctor, मेरा बड़ा भाई क्या है, डॉक्टर है। अब यहाँ बड़े भाई में किसकी बात हो रही, हमारा सगा भाई, तो हम यह कहेंगे हमारा सगा भाई का है, डॉक्टर है। तो भैया इका हो गया, my elder brother is a doctor, means हम अपने सगे भाई की बात कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर किसका प्रयोग किए हुए हैं, एल्डर का प्रयोग किए हुए हैं। और आगे देखना, दूसरा एग्जांपल देखना, Hari is my eldest brother. अगर हमने कहा Hari is my eldest brother means Hari मेरा सबसे बड़ा भाई है, तो यहां पर क्या हो जाएगा, एल्डेस्ट ने दिखाया आपका सुपरलेटिव डिग्री दिखाया। सुपरलेटिव डिग्री में सबसे बड़े के रूप में प्रयोग किया गया, तो Hari is my eldest brother means Hari सबसे बड़ा भाई है। तो हरि मीन्स क्या है, मेरा सगा भाई है और सबसे बड़ा भाई है। अब आगे देखना, अब ये तो जो है ये दो एग्जांपल हो गए। तीसरा एग्जांपल देखना आपके कंस्ट्रक्शन में, she is the elder of the two. अब यहाँ पर दी एल्डर ऑफ, ऑफ का कंस्ट्रक्शन आया ना, ऑफ आगे लगा हुआ है, एल्डर के बाद ऑफ लगा हुआ है ना, तो इसलिए एल्डर के पहले क्या लग जाएगा, दी लग जाएगा। यही तो हमने अंत में बताया हुआ था कि अगर जो है यह ऑफ के कंस्ट्रक्शन में हो, एल्डर ऑफ के कंस्ट्रक्शन में हो, तो उसके पहले आर्टिकल दी का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, she is the elder of the two, वह इन हम दोनों में क्या है, एल्डर है, मीन्स बड़ी है। सी मीन्स कोनो लड़की है, मतलब लड़की मतलब बहन होगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर सगे एक ही परिवार के सदस्यों की बात होती है। तो she is elder of the two मतलब वह उन दोनों में क्या है, बड़ी है। तो यहाँ पर दी का प्रयोग बीच में होगा, जो हमने यहाँ पर दिखाए हुए हैं, त्रुटि बोधक चिन्ह लगा करके हमने दी का प्रयोग किए हुए हैं, तो यहाँ पर आप जो है दी का प्रयोग करेंगे। तो ए प्यार बच्चे आपका रूल नंबर सिक्स हो गया। उम्मीद करते हैं आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो हम लोग सातवें नियम की तरफ बढ़ते हैं, और सातवें नियम की तरफ बढ़ने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, और Class-11,12 के हर एक बच्चे तो वीडियो को शेयर और करेंगे। प्यारे बच्चे, ये आपकी जिम्मेदारी है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब हम लोग चलते हैं सातवें नियम की तरफ।
और सातवें नियम की तरफ बढ़ने से पहले एक आपका अभी कॉन्सेप्ट आपका बचा हुआ है, ओल्डर और ओल्डेस्ट का प्रयोग। आपको अब बता देते हैं कि ओल्डर और ओल्डेस्ट का प्रयोग कब करेंगे। तो प्यारे बच्चों, ओल्डर और ओल्डेस्ट का प्रयोग जो है व्यक्ति या वस्तु दोनों के लिए होता है, मीन्स एज सगा नहीं होगा। ओल्डर और ओल्डेस्ट का प्रयोग अपने सगे परिवार के लिए नहीं करते हैं, क्योंकि परिवार के लिए तो पहले हम एल्डर और एल्डेस्ट का प्रयोग कर दिए, तो इसका प्रयोग व्यक्ति या वस्तु दोनों के संदर्भ में होता है। मीन्स वस्तु के संदर्भ में, जैसे यह वस्तु दूसरे वस्तु से पुरानी है तो ओल्ड ओल्डर का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे वह जो है, अ, मेरा दोस्त हमसे बड़ा है तो ओल्डर का प्रयोग कर सकते हैं। इस संदर्भ में आप क्या कर सकते हैं, ओल्ड और ओल्डर और ओल्डेस्ट का प्रयोग करते हैं। जैसे हमने एग्जांपल लिखे हुए हैं, Ravi is older than his friend, Ravi अपने दोस्त से क्या है, ओल्डर है, मीन्स बड़ा है। तो यहाँ पर रवि और, अ, जो है his friend एक ही परिवार के नहीं है ना, एक परिवार के नहीं, तो हमने ओल्डर का प्रयोग किए हुए हैं। यहाँ पर आप एल्डर का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। आपके एग्जाम में गलती यही देगा कि यहाँ पर एल्डर का प्रयोग दे देगा, जो कि पूरी तरह से गलत होगा। आप वहां पर ओल्डर का प्रयोग करेंगे। अब जैसे हमने लिखे हुए हैं, Pooja is my oldest friend, friend Pooja हमारी सबसे पुरानी का है, फ्रेंड है मतलब दोस्त है। तो भैया ये बताओ, पूजा इज माई ओल्डेस्ट मतलब एकदम पुरानी। अब मतलब वो दोस्त है हमारी, अब जब हमारी दोस्त है तो भैया मतलब वो हमारे परिवार की तो नहीं है ना, परिवार की नहीं है तो तभी हमने किसका प्रयोग किए हुए, ओल्डेस्ट का प्रयोग किए है। अगर हमारी परिवार की होती तो हम क्या करते, एल्डेस्ट का प्रयोग करते। और फ्रेंड है तो जाहिर सी बात है फ्रेंड परिवार के नहीं होते हैं, तो इसलिए आप क्या यहाँ पर प्रयोग करेंगे, ओल्डेस्ट का प्रयोग करेंगे। एल्डेस्ट का प्रयोग यहाँ पर भूल कर भी, गलती से भी यहाँ पर एल्डेस्ट का प्रयोग नहीं करेंगे। तो प्यारे बच्चे ये आपका छठा नियम यहीं पर कंप्लीट होता है। अब हम लोग सातवें नियम की तरफ बढ़ते हैं। सातवां नियम एक छोटा सा नियम है, जल्दी से हम लोग देखते हैं। सातवां नियम देखते हैं, दी टू फर्स्ट एक भावहीन अर्थ प्रकट करता है, इसके स्थान पे हमें कहना चाहिए दी फर्स्ट टू। अगर आपका कहीं पर, अ, जो है दी टू फर्स्ट लिखा गया है तो इसका कोई अर्थ नहीं होता है, हम इसे क्या लिखते हैं, दी फर्स्ट टू लिखते हैं। तो इस प्रकार से लिखते हैं, जैसे हमने इनकरेक्ट रूप में लिखे हुए हैं, the two first chapters of this book are very interesting, शुरुआत के दो चैप्टर बड़े इंटरेस्टिंग है। अब दी टू फर्स्ट हमने कहे हुए हैं जो कि पूरी तरह से गलत है, तो क्या हो जाएगा, दी फर्स्ट टू हो जाएगा। The first two chapters of this book are very interesting. बस आपको इतने ही कॉन्सेप्ट यहाँ समझने के थे कि दी फर्स्ट टू हो जाएगा। अगर आपका दी टू फर्स्ट कहीं पर लिखा गया है तो उसका कोई अर्थ नहीं निकलता है, तो उसका हम लिखेंगे दी फर्स्ट टू लिख देते हैं। तो प्यारे बच्चे ये आपका सातवां एकदम छोटा सा बेहतरीन सा नियम था, इसमें जो है आपको ज्यादा समझाने की जरूरत नहीं थी, तो इसलिए आपको छोटे में बता दिए। उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं आठवें नियम की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं आपका आठवां नियम क्या है। आठवां नियम देखिए हमने लिखे हुए हैं, आठवें नियम को एकदम ध्यान से समझिए। जब बोथ का प्रयोग Adjective की तरह होता है तो उसके पश्चात प्रायः दी आता है। मीन्स अगर बोथ का प्रयोग Adjective की तरह हुआ है तो उसके बाद हम किसका प्रयोग करते हैं, आर्टिकल दी का प्रयोग करते हैं। जैसे हमने लिखे हुए हैं, योर फादर केम हियर, आपके पिता यहाँ आए, on the both, on the both days, बोथ डेज, डे को मॉडिफाई करने के लिए बोथ का प्रयोग किया गया है। तो अब हम बोथ के पहले जो आर्टिकल दी का प्रयोग नहीं करेंगे। पहले इनकरेक्ट वाले वाक्य में देखना हमने दी बोथ किए हुए हैं, तो दी बोथ नहीं होगा, बोथ दी होगा। मींस बोथ के बाद आर्टिकल दी का प्रयोग करते हैं। यही तो हमने बताया, अगर Adjective की तरह कार्य करे तो बोथ के बाद हम आर्टिकल का आर्टिकल दी का प्रयोग करते हैं। तो क्या हो जाएगा, your father came here on both the days हो जाएगा। ऐसे हो जाएगा, ऑन बोथ दी डेज हो जाएगा। सिंपल सा हो गया, ऑन बोथ दी डेज हो गया। तो बोथ के बाद आपको दी का प्रयोग करना है। अगर Adjective की तरह बोथ का प्रयोग किया गया है उसके पहले दी का प्रयोग नहीं करना है। तो सिंपल सा छोटा सा कॉन्सेप्ट था आपका, आठवां छोटा सा कॉन्सेप्ट था कि अगर बोथ का प्रयोग Adjective की तरह हुआ हो तो उसके पश्चात आर्टिकल दी का प्रयोग करते हैं। उम्मीद करते हैं कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसमें ज्यादा समझाने या बताने की जरूरत नहीं थी, बस आपको एक छोटे से कॉन्सेप्ट था। अब हम लोग बढ़ते हैं नवे नियम की तरफ बढ़ते हैं। और नवे नियम की तरफ बढ़ने से पहले नीचे दिख रहा होगा यूट्यूब Diamond Academic Classes। तो भैया आपको क्या करना होता है आपको पता है, तो आप दनादन अपना काम कर लेना। तो अब हम लोग बढ़ते हैं नवे नियम की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं आपका नवा नियम क्या है। अब देखिए यहाँ पर हमने नवे नवे नियम के लिखे हुए हैं। नवा नियम हम लोग चलते हैं रूल नंबर नाइन पे चलते हैं। अब यहाँ पर सम और एनी का प्रयोग आपको बताएंगे। सम का प्रयोग कब करते हैं और एनी का प्रयोग कब करते हैं, यहाँ पर नवे नियम में इस कॉन्सेप्ट को आपको समझाएंगे। अब देखिए यहाँ पर लिखे हुए हैं, सम का प्रयोग अफर्मेटिव वाक्यों में होता है। मीन्स सम का प्रयोग कहां पर होगा, अफर्मेटिव वाक्यों में होगा। और कहीं कहीं इंट्रागेटिव वाक्य में होगा। तो इंट्रागेटिव वाक्य में कब होता है, जरा यहाँ पर ध्यान से देखना। सम का प्रयोग ऐसे प्रश्नवाचक वाक्यों में भी होता है जिनके स्वीकारात्मक उत्तर की आशा हो या प्रश्नवाचक वाक्य से प्रार्थना या निमंत्रण का बोध हो। मीन्स अगर आपका सम्स के माध्यम से अगर प्रश्नवाचक वाक्य बन रहा है तो वह जो है कहीं ना कहीं अगर उस प्रश्नवाचक वाक्य से स्वीकारात्मक उत्तर की आशा हो या फिर जो है प्रार्थना या निमंत्रण का भाव छिपा हुआ हो तो हम वहां पर सम का प्रयोग करते हैं। जैसे अब एक तो हमने बताया अफर्मेटिव में प्रयोग करेंगे और इंट्रागेटिव में हमने कंडीशन के साथ बताए हुए हैं कब सम का प्रयोग करते हैं। अब जो है अफर्मेटिव की तरह, अफर्मेटिव के लिए एग्जांपल देख लेना। I have some food अगर हमने कहा, I have some food कहा तो जाहिर सी बात है यहाँ पर सम का प्रयोग हमने एक अफर्मेटिव वाक्य में किए हुए हैं, तो इसलिए आपका सम का प्रयोग किए हुए हैं। अब दूसरा, will you give me some books please, means क्या मुझे कृपया करके कुछ पुस्तकें दोगे, तो प्लीज शब्द का प्रयोग किए हुए हैं, तो मीन्स प्रार्थना कर रहे हैं, तो इसलिए सम बुक्स किए हुए हैं, तो आपका सम का प्रयोग किए हुए हैं। तो प्यारे बच्चों ये सिंपल हो गया, सम का प्रयोग अफर्मेटिव और इंट्रागेटिव में करेंगे। सभी अफर्मेटिव वाक्यों की, अफर्मेटिव वाक्यों में करते हैं, बस जो है आपका इंट्रागेटिव में कुछ कंडीशन के साथ इसका प्रयोग करते हैं। अब चलते हैं एनी का प्रयोग। अब एक इसमें छूटा हुआ था, निगेटिव सेंटेंस छूटा हुआ था। निगेटिव सेंटेंस में हम किसका प्रयोग करते हैं, एनी का प्रयोग करते हैं। एनी का प्रयोग कहां पर करते हैं, निगेटिव सेंटेंस में आप किसका प्रयोग करते हैं, एनी का प्रयोग करते हैं। और इंट्रागेटिव सेंटेंस में भी वो दो तीन कंडीशन छोड़ करके नॉर्मल इंटरोगेटिव सेंटेंस होगा तो वहां पर भी एनी का प्रयोग करते हैं। जैसे हमने कहा he did not buy any pen, उसने कोई पेन नहीं खरीदा, तो आपका एक कौन सा हो गया, ये आपका निगेटिव सेंटेंस हो गया, तो यहाँ पर एनी का प्रयोग किए, यहाँ सम पेन नहीं करेंगे, यहाँ पर एनी का प्रयोग किए। और जैसे have you any book for reading, क्या आपके पास कोई पुस्तक है रीडिंग के लिए, मीन्स पढ़ने के लिए, तो यहाँ इंटरोगेटिव वाक्य था। इंटरोगेटिव वाक्य में हमने यहाँ पर सम का प्रयोग नहीं किया, यहाँ पर किसका प्रयोग किए हुए हैं, एनी का प्रयोग किए हुए हैं। तो उम्मीद करते हैं सम और एनी का कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में बढ़िया से एकदम ढंग से घुस गया होगा, कोनो समस्या दिक्कत नहीं हुई होगी। अब हम लोग चर्चा कर लेते हैं कुछ एडजेक्टिव की जो है डिग्री की बात कर लेते हैं। ये प्यारे बच्चे आपका रूल नंबर टेन है, इसमें केवल आपको समझने हैं, हालांकि इसमें कुछ नहीं समझाने हैं आपको, कुछ आपके महत्वपूर्ण एडजेक्टिव बता रहे हैं जिनकी आपके कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री भी बता रहे हैं। केवल आपको एक नजर से इसे देख लेना है, इससे ज्यादा इसमें समय नहीं देना है, तो इसलिए तो जो है एक जल्दी से आपको बताएंगे, पॉजिटिव डिग्री बताएंगे, कंपैरेटिव डिग्री बताएंगे, सुपरलेटिव। जैसे टाल का जो है ये रूल नंबर टेन है आपके, कुछ एडजेक्टिव की तुलनात्मक अवस्था, इसमें ज्यादा समझाने की जरूरत नहीं है। अब टाल का जैसे कंपैरेटिव क्या होता है, टालर और टालेस्ट होता है। हाई का कंपैरेटिव हायर और हाईएस्ट होता है। चीप का क्या होता है, चीपर और चीपेस्ट होता है। यंग का क्या होता है, यंगर, यंगर और यंगेस्ट होता है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, आगे और कुछ देख लेते हैं। आगे आगे बढ़ने से पहले नीचे दिख रहा होगा यूट्यूब Diamond Academic Classes, आपको पता है क्या करने हैं। आगे देख लेते हैं और कुछ महत्वपूर्ण एडजेक्टिव देख लेते हैं, उसका पॉजिटिव कंपैरेटिव सुपरलेटिव डिग्री देख लेते हैं। आगे हो गया ग्रेट हो गया, ग्रेटर ग्रेटेस्ट हो गया। ग्रेट का जो है कंपैरेटिव ग्रेटर होता है और इसका सुपरलेटिव ग्रेटेस्ट हो गया। वाइज वाइजर वाइजेस्ट हो जाएगा। ब्रेव ब्रेवर ब्रेवेस्ट हो जाएगा। लार्ज लार्जर लार्जेस्ट हो जाएगा। एबल एबलर एबलेस्ट हो जाएगा। नोबल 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 नोबलर नोबलेस्ट हो जाएगा। हैप्पी हैप्पियर हैप्पीएस्ट हो जाएगा। इन सभी को आप याद रखना, जितने बता रहे हैं आप इन सभी को याद रखना जितने यहाँ पर बता रहे हैं। हैप्पी का हो गया, उसके बाद इजी का क्या हो जाएगा, इजी का हो जाएगा इजी, इजी इजियर इजीएस्ट हो जाएगा। अर्ली का क्या हो जाएगा, अर्लियर अर्लीएस्ट हो जाएगा। हैवी का क्या हो जाएगा, हैवियर और हैवीएस्ट हो जाएगा। बिग का क्या हो जाएगा, बिगर और बिगेस्ट हो जाएगा। उसके बाद हॉट का क्या हो जाएगा, हॉटर हॉटेस्ट हो जाएगा। थिन का क्या हो जाएगा, थिनर और थिनेस्ट हो जाएगा। गुड का क्या हो जाएगा, गुड का बेटर बेस्ट हो जाएगा, गुड बेटर बेस्ट हो जाएगा। बैड का क्या हो जाएगा, वर्स और वर्स्ट होता है। बैड का वर्स और वर्स्ट, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। गुड बेटर बेस्ट और बैड वर्स वर्स्ट, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं और कुछ महत्वपूर्ण देख लेते हैं एडजेक्टिव। अब यहाँ पर देखिए लिटिल का हमने लिखे हुए हैं, लिटिल का होता है लेस, लिस्ट होता है। यही बात हमने लिटिल का प्रयोग आपको बताया था, लेस का प्रयोग हमने आपको बताया था। लेस आपका लिटिल का कंपैरेटिव डिग्री होता है ना। यहाँ पर भी देखिए हमने वही लिखे हुए हैं, लिटिल को लेस लिखे हुए हैं और इसका सुपरलेटिव क्या होता है, लिस्ट होता है।
मच का क्या होता है, मच का जो है मोर और मोस्ट होता है, लेकिन ये मात्रा दिखाता है। मच किसका दिखाता है, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी दिखाता है ना, तो आपका मात्रा दिखाने के लिए मच मोर मोस्ट हो जाएगा। और मैनी आपका एडजेक्टिव ऑफ नंबर के लिए प्रयोग होता है, इसका भी आपका कंपैरेटिव मोर और मोस्ट होता है, लेकिन यह संख्या दिखाने के संदर्भ में प्रयोग होता है, means adjective of number many होता है। आगे होता है लेट, लेटर, लेटेस्ट, यही हमने आपको वहां पर भी बताया हुआ था, लेट का प्रयोग हमने आपको बताए हुए थे। तो लेट का क्या हो जाएगा, लेटर हो जाएगा, लेटेस्ट हो जाएगा इसका कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री। ओल्ड का क्या हो जाएगा, ओल्डर, ओल्डेस्ट हो जाता है, और इसी में एल्डर, एल्डेस्ट, एल्डेस्ट भी हो सकता है, क्योंकि एल्डर आपका सगे परिवार के लिए होगा और एल्डेस्ट क्या होगा, सगे परिवार के सुपरलेटिव डिग्री हो जाएगा। ओल्डर और ओल्डेस्ट क्या हो जाएगा, ओल्डर जो है एक परिवार के ना हो तब के लिए हो जाएगा, और सेम कॉन्सेप्ट यही ओल्डेस्ट के साथ हो जाएगा। आगे फार क्या हो जाएगा, फार्दर, फारदेस्ट होता है। हमने आपका फार्दर का भी प्रयोग आपको बताए हुए थे, दूरी के संदर्भ में फार्दर का प्रयोग करते हैं, तो हमने आपको इसे भी बताए हुए थे। अब आगे चलते हैं, कुछ आगे महत्वपूर्ण देखते हैं। Beautiful, more beautiful, most beautiful. बालक बात समझने की कोशिश करना, हमने आपके कुछ आपके हमने ऐसे एडजेक्टिव बताए हुए हैं जो दो या दो से अधिक सिलेबल के होते हैं, तो उनका मोर लगा करके कंपैरेटिव डिग्री बनाते हैं और मोस्ट लगा करके हम सुपरलेटिव डिग्री बनाते हैं। तो यहाँ पर ब्यूटीफुल का क्या हो जाएगा, मोर ब्यूटीफुल और मोस्ट ब्यूटीफुल हो जाएगा। डिफिकल्ट का मोर डिफिकल्ट कंपैरेटिव हो जाएगा और मोस्ट डिफिकल्ट सुपरलेटिव हो जाएगा। इंटेलिजेंट क्या क्या हो जाएगा, मोर इंटेलिजेंट, मोस्ट इंटेलिजेंट हो जाएगा। तो प्यारे बच्चे ये आपके कुछ एडजेक्टिव के पॉजिटिव, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री हो गए, और यहीं पर आपका एडजेक्टिव टॉपिक पूरी तरह से कंप्लीट होता है। एडजेक्टिव के जितने नियम थे हमने सभी नियम को बता दिए हुए हैं। अब हम लोग कल चलेंगे वर्ब को शुरू करेंगे, वर्ब के जो नियम है कल हम लोग वर्ब के बारे में चर्चा करेंगे। तो प्यारे बच्चे आज की क्लास यहीं कंप्लीट करेंगे। बस अंतिम में यही कहेंगे, जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए थे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, और ये सभी बच्चों से निवेदन है जो भी बच्चे Class-11,12 में आप सभी बच्चों तक वीडियो को शेयर करोगे, खास करके उन गरीब बच्चों तक वीडियो को शेयर करोगे जिन बच्चों की इसकी अत्यधिक आवश्यकता है, जो कोचिंग स्कूल नहीं जा पाते हैं, उन बच्चों तक अवश्य शेयर करोगे। प्यारे बच्चे ये आपकी जिम्मेदारी है। तो ये क्लास, और हाँ, यदि आप हमारे ब्लॉगिंग चैनल से जुड़ना चाहते हैं, जैसे नीचे SurajYadavJaunpur करके लिखा गया है, उसी तरह से यूट्यूब पे सर्च करेंगे मेरा ब्लॉगिंग चैनल मिल जाएगा, आप वहां से भी मुझसे जुड़ सकते हैं। तो मिलते हैं प्यारे बच्चे कल की क्लास में मिलते हैं, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें।